प्रिय छात्रों, कक्षा दसवीं गणित विषय के अध्याय चार द्विघात समीकरण के अंतर्गत प्रश्नावली 4.2 का पहला प्रश्न, जिसके अनुसार गुणनखंड विधि से द्विघात समीकरणों के मूल ज्ञात कीजिए। जबकि द्विघात समीकरण हमें ज्ञात है x की घात दो ऋण तीन एक्स ऋण दस बराबर शून्य। सबसे पहले हम x की घात दो तथा अचर पद को आपस में गुणा करते हैं तो संख्या दस प्राप्त होती है और इसके हम गुणनखंड देखें तो संभावित गुणनखंड एक गुणित दस और दो गुणित पाँच हो सकते हैं। अब इसमें ये चेक करेंगे कि मध्य पद हमें प्राप्त करना है तो धन करने पर कौन कौन सी संख्याएं मिल सकती हैं। तो दस और एक ग्यारह, और यदि दस में से एक घटाएं तो नौ मिलेगा, और दो और पाँच सात, और पाँच में से दो घटाएं तो तीन प्राप्त होगा। तो यहाँ पे मध्य पद हमें तीन एक्स दिखाई दे रहा है, तो इस तीन एक्स को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, अर्थात हमें दोनों संख्याओं का चयन करना है तो दो और पाँच के रूप में करना होगा। हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर ऋण कोष्टक में पाँच ऋण दो, अर्थात पाँच में से दो घटाने पर तीन प्राप्त हो जाता है, एक्स ऋण दस बराबर शून्य। अब हम कोष्टक हटाएंगे तो हमें ऋण एक्स का गुणा करना होगा, तो एक्स स्क्वायर ऋण पाँच एक्स लिखेंगे और ऋण का ऋण में गुणा होकर धन दो एक्स हमें प्राप्त हो जाएगा। ऋण दस बराबर शून्य लिखेंगे। अब इसके बाद हम समूह बनाएंगे, एक्स स्क्वायर ऋण पाँच एक्स और दूसरा समूह हमारा दो एक्स ऋण दस होगा। उभयनिष्ठ ज्ञात करेंगे दोनों समूहों में से, तो इस समूह में हमें x उभयनिष्ठ दिख रहा है, दोनों में भाग जा रहा है x का, इसलिए हम उभयनिष्ठ मानेंगे, x ऋण पाँच प्राप्त होगा। इसी तरीके से दोनों में दो का भाग जा रहा है तो कोष्टक में x ऋण पाँच हमें प्राप्त होगा। तो आप देख रहे हैं x ऋण पाँच यहाँ पे सार्वोभयनिष्ठ है, उसे कॉमन करने पर x ऋण पाँच, अगले कोष्टक में जो संख्याएं बचेंगी वो बचेंगी x और धन दो, जो कि आपको एक ब्रैकेट में बताया गया है। अब इसमें हम यदि इनके बराबर शून्य मान लेते तो x ऋण पाँच बराबर यदि शून्य है तो x का मान हमें धन पाँच प्राप्त होगा, तो यह पहला मूल होगा। इसी प्रकार से x का मान ऋण दो प्राप्त होगा पक्षांतर करने पर, यह दूसरा मूल होगा। अतः हम कहेंगे कि द्विघात समीकरण के मूल पाँच एवं ऋण दो हैं।